वेलकम बैक यह असरशन रिजनी का कुष्चन और यह आपका एंवार्मेंटल केमस्टी से यह आपका कुष्चन है तो देखो कुष्चन में दो इस्टिटमेंट दी हुए पहला इस्टिटमें बात करता है बी-ओ-डी दी-ओ-डी क्या है? वी-ओ-डी हम लोग को पता होता है, इसका फुल-फ़ाम है Biological Oxygen Demand तो दी-ओ-डी के बारे में थोड़ा हम लोग बात कर लेते हैं क्योंकि यह बहुत रेरली कोई इसको पढ़ता है तो इसको हम लोग पढ़ा देख लेते हैं क्या होता है BOD देखो लेटसे हिए अपना water है अब इस water के अंदर लेटसे आपने organic matter डाल दिया organic matter organic waste जो भी अपना waste product होता है घर से वो लेटसे आपने इसमें मिला दिया तो थोड़े vegetables होंगे थोड़े leftover foods होंगे और यह बहुत कुछ हो सकता है जो यह जो organic waste है इसका क्या होता है जब आप पानी में यह organic waste डालते है तो यह breakdown करते है rot करेंगे वो basically breakdown हुआ इस breakdown कौन करता है यह breakdown कौन करता है bacteria करता है अब bacteria जब इनका breakdown करेगा तो bacteria को oxygen चाहिए अब bacteria oxygen कहां से लाएगा जो water में dissolved oxygen में bacteria उसको use करेगा अब देखो let's see अपने पास बहुत small amount of organic waste then oxygen required will be less क्यों oxygen is required to convert this organic waste into simpler compound इसको change करने के लिए चाहिए ना ब्लोक को तो इसको breakdown करने के लिए oxygen चाहिए less amount of waste होगा तो less oxygen is required and more amount of waste होगा तो more oxygen is required तो implies that अगर आपका pure water है उसमें जरा भी आपने waste नहीं मारा दिया है अगर बिलकुल waste नहीं तो oxidation का तो requirement नहीं है तो फिर bacteria का oxygen चाहिए क्या फिर bacteria का oxygen नहीं चाहिए तो low BOD means clean water high BOD means polluted water तो higher is the value of BOD more is the pollution यह याद रखेगा higher is value of BOD more is pollution अब क्या पूछ रहा है कि if it is more than 5 then highly polluted तो देखो 5 से कम होता है तो clean मानते है 5 से 17 होता है तो polluted मानते है और 17 से ज्यादा हो जाएगा तो highly polluted हो जाएगा water this is true क्यों true है लेट से oxygen requirement is very high तो oxygen क्यों requirement is very high means क्या हुआ है कि यहाँ पर जितने भी oxygen थे ना वो सारे खतम हो गए oxygen इतना organic बहुत ज्यादा organic waste होगा तो पता क्या होगा बैक्टेरिया सारा oxygen को consume कर देता है इनको convert कर देता है तो पानी में तो oxygen बचा ही नहीं तो highly polluted will have high BOD and high BOD implies that activity of bacteria is low ठीक है थांक यू